ओम शांति। आज मातेश्वरी जगदम्बा सरस्वती, जिसको वीणा वादिनी भी कहते हैं, मीठी मम्मा के 8 जुलाई 1959, 8/7/59 के मधुर महावाक्य सुनेंगे। आज की मुरली का हेडिंग है, ज्ञान बिना योग यथार्थ नहीं हो सकता। ज्ञान योग से ही दैवी गुण आ सकते हैं। हम सभी बाप की याद में बैठे हैं क्योंकि हमें बाप से वर्षा पाना है। बाप और वर्षे को अच्छी रीति जानते हैं, याद भी तभी करते हैं। कोई समझते हैं बुद्धि ने बाप को जान लिया बस, लेकिन उनका फरमान है निरंतर मुझे याद करो। जितना याद करेंगे उतना वर्षा पाएंगे। तो यह टेम्पटेशन है। जानते हैं हर एक सब्जेक्ट से क्या लाभ होगा। जितना ज्ञान उठाएंगे उतना दान भी करेंगे तो पद भी ऊंचा पाएंगे और दैवी गुण धारण करेंगे तो कोई विक्रम नहीं होंगे। योग से फिर विक्रम विनाश होंगे। तो हर एक बात जरूरी है। ज्ञान बिना यथार्थ योग नहीं हो सकता और ज्ञान योग के बिना दैवी गुण नहीं आ सकते हैं। तो जब जानते हैं कि इससे ये फायदा है तो हमारा पुरुषार्थ भी ऐसा तीव्र हो जाता है। सारी पढ़ाई हमारे ध्यान पर है, सिर्फ एक सब्जेक्ट की बात नहीं है। सिर्फ ज्ञान स्नान ही नहीं करना है, लेकिन ज्ञान को धारण कर प्रैक्टिकल लाइफ बनानी है।
किसी भी बात में मूंझना नहीं है। तन मन धन से पूरा पूरा लाभ उठाना है। अभी बाप सामने है तो सब प्राप्तियां हो जाती हैं। सुख, संपत्ति, तंदुरुस्ती सबकी गारंटी है, शक की तो बात ही नहीं है। जब टेम्पटेशन है तो पुरुषार्थ करना चाहिए। बच्चे का फर्ज है बाप के हर डायरेक्शन पर चलना। स्टूडेंट को फिर पढ़ाई पर पूरा अटेंशन देना पड़ता है। गुरु की आज्ञा पर भी चलना पड़े। तो बाप, टीचर, गुरु तीनों के फरमान पर चलना है। और फिर प्राप्ति भी इतनी है, रास्ता भी सहज है, तो क्यों ना पुरुषार्थ करना चाहिए। ये भी अभी चांस है, पुराने संस्कारों को भी भस्म करना है। तो जब सभी बातों को जानते हैं तो पुरुषार्थ को भी इतना तीव्र रखना है, हर एक बात को इतना ही फोर्स से उठाना है। कहते तो सभी हैं कि हम सूर्यवंशी बने, तो पुरुषार्थ भी करना है, थकना नहीं है। अच्छा, ये तो अच्छी तरह से पक्का है कि हम रूह हैं और हम रूहों का बाप रूहानी रूह है। अभी हमें उस रूहानी रूह के साथ वापस जाना है, इसलिए स्वयं को बदलना है। अभी रूहों के ऊपर ज्ञान की बरसात हो रही है, जिससे रूह स्वच्छ बने। ये ज्ञान बरसात है जो आत्मा धारण करती है, शरीर धारण नहीं करता। शरीर को भी आत्मा धारण करती है, तो आत्मा को परिवर्तन करने वाला वो रूहानी बाप है। आत्मा अभी महसूस करती है कि हमारे में कैसे परिवर्तन आ रहा है। दुनिया वाले तो समझते हैं विकारों को जीतना बहुत कठिन है, लेकिन हमें निश्चय है कि बाप द्वारा हमने अनेक बार विकारों को जीता है।
पतित पावन ने हम पतितों को पावन बनाया है। कहते भी हैं अहिल्या गणिका का उद्धार किया। ऐसे नाम भी तब हैं जब तमो प्रधान है। ऐसे नहीं पापात्माएं पुण्यात्मा बननी नहीं सकती, लेकिन बाप द्वारा कैसी भी पापात्मा पुण्यात्मा बन सकती है। बाप की याद से अनेक जन्मों के पाप खलास हो सकते हैं। अनेक जन्मों के पाप इस एक जन्म में खत्म कर सकते हैं। इसलिए कभी उलझन में नहीं आना चाहिए कि इतने पाप किए हैं। तिरसठ जन्मों के पाप भी इस जन्म में भस्म हो सकते हैं। अभी हमारे विकर्मी खाते को परमात्मा स्वच्छ बना रहे हैं। मनुष्यों द्वारा तो न अनेक जन्मों के पाप नाश हो सकते, न प्रारब्ध बना सकते हैं। तो मनुष्य की बात नहीं है, वे तो मोक्ष मांगते रहते हैं, समझते हैं स्वर्ग से भी मोक्ष उत्तम है। लेकिन मोक्ष के बाद भी पार्ट में तो आना ही है, वहां बैठ जाने से तो कोई प्राप्ति नहीं। आना है तो क्यों ना ऐसी दुनिया में आए। तो ये सब नॉलेज है, इसमें मूंझने की बात नहीं है। अच्छा, ओम शांति।